हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आज की वीडियो रहने वाली है कार की ये LED लाइट्स के उपर ये इस तरह के बॉक्स में आती है और ये जर्मन टेकनोलजी के उपर बेजड़ है ये प्रोडक्ट और इसके उपर ये इन्होंने 300 वाट मेंशन किया हुए लेकिन ये 300 वाट की न नहीं होती और अल्ट्रा प्राइट 150 परसेंट लिखा हुए है 90 परसेंट एनर्जी सेव भी लिखा हुए है और 10,000 अवर इसकी लाइफ बताई हुए है इस तरह का ये प्रोड़क्ट आता है ये हर एक गाड़ी में इजी इंस्टॉल हो जाती है इसमें ये सब मोडल आते हैं H1, H3, H4, H7 और ये वाला मोडल 9005 मोडल है जो कि एक करेटा गाड़ी का मोडल है और इसकी हम अन्बॉक्सिं बॉक्स के अंदर ये इन्होंने सबसे पहले वरंटी कार दिये गए है और इसकी वान एयर की वरंटी आती है ये देखिए ये वरंटी कार दिये गए है और ये एलन की और ये स्क्रू और ये बॉक्स में LED लाइट ये इस टाइप की दिखाई देती है ये देखिए इसकी quality बहुत ही अच्छे लग रही है इसके blast के उपर 150W लिखा हुआ है यह 150W की ही है एक्चुल में इसकी build quality की बात करें तो यह काफी best build quality इसकी दिखाई दे रही है और यह काफी कम light consume करती है बैटरी consume करती है और उसमें इसका focus होगारा काफी bright रहता है इसमें यूनिट में बस ये box में दो यूनिट्स हैं बस और इसके इलावा बस ये ln की वगएरा दी गई है ये easy install है किसी भी गाड़ी में भी लगा के और यहां से हम इसे बस connector को connect करके इसे on कर सकते हैं इसके साथ extra relay वगएरा लगाने की कोई जूरत नहीं पड़ती इसके साथ में ये blast दिया गया है बस इसी के साथ काम चल जाता है हम आपको इसकी light की visibility वगएरा चेक करवाते हैं हमने light की connection कर लिया है ये देखिए बहुत ही ज़्यादा है bright है ये देखिए इसकी installation बहुत ही easy है हम खुद से भी ये लगा सकते हैं बस इसका कपलर के साथ कपलर ही attach करना होता है इसमें कोई extra relay वगएरा यूज नहीं होती और हम खुद से भी ये लगा सकते हैं अगर possible हो सका तो हम इसकी installation की भी आपको वीडियो बना की दिखा देंगे और साथ में किस गाड़ी में भी इसका light का review बगएरा चेक करवा देंगे और किसी भी मेरे भाई ने बाय करनी हो तो हमारे से भी बाय कर सकता है मार्किट प्राइस से काफी कम प्राइस में हम उसे प्रवाइड करवा देंगे एक है दोस्तों बाइबाई हम आपको नेक्स्ट वीडियो मिलत हैं ओके बाई बाई टाटा